Welcome to our YouTube channel. तो आज के हमारे current affairs होंगे सिक्स्थ ऑफ दिसंबर 2022 के बारे में। तो चलिए देखते हैं हमारे आज के current affairs क्या कहते हैं। हमारी आज की पहली न्यूज़ है Mahaparinirvan Diwas 2022 के बारे में। तो ये हर साल ही मनाया जाता है सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को। तो ये मनाया क्यों जाता है? क्योंकि ये कमेमोरेट करता है the death anniversary of maker of our constitution doctor B R Ambedkar ji. तो 2022 मार्क करता है उनकी सिक्सटी सिक्स्थ डेथ एनिवर्सरी को। तो इस दिन के ऊपर हमारे सभी जो मेजर लीडर्स हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी और हमारे वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़, वो तीनों पार्लियामेंट में गए थे और उन्होंने वहाँ पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी को श्रद्धांजलि भेंट की है और उनकी इम्पोर्टेंस के बारे में भी उन्होंने सभी सोशल हैंडल्स के ऊपर भी लिखा है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को बनाने में उनका कितना बड़ा रोल था। ड्राफ्टिंग कमेटी के भी वो हेड रहे हैं और हम उनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं। तो उनकी डेथ एनिवर्सरी पे हम मनाते हैं Mahaparinirvan Diwas. तो आगे हमारे पास एक रिपोर्ट आई है Global Aviation Safety रैंकिंग के बारे में, जिसमें इंडिया का 2022 में रैंक आया है 48। तो देख लेते हैं इसकी क्या डिटेल्स हैं हमारे पास। तो सबसे पहले तो ये रैंकिंग देता है international civil aviation organisation ICAO जिसका नाम है, और इसके हेडक्वार्टर्स हैं मॉन्ट्रियल कनाडा में। तो इंडिया का चार साल पहले जो रैंकिंग आई थी उसमें इंडिया का रैंकिंग थी 102, तो बहुत ज़्यादा नीचे था। तो बहुत ज़्यादा नीचे इंडिया की रैंकिंग थी। तो इंडिया ने चार साल में इस फील्ड में बहुत ज़्यादा ग्रो किया है। हम 102 से जंप करके 48 तक आए हैं। तो जो फर्स्ट कंट्री है जो इस साल रैंकिंग में फर्स्ट रैंक पे आई है वो है Singapore. Next we have UAE, then we have South Korea and our very neighbouring country China हमसे एक पॉइंट नीचे है इस रैंकिंग में। तो China is at forty ninth in terms of aviation safety measures. आगे हमारे पास एक और लिस्ट आई है जो बताती है मास किलिंग्स के बारे में कि कौन सी कंट्री में कितना खतरा है मास किलिंग्स के रिलेटेड। तो इसमें अनडाउटेडली जो फर्स्ट कंट्री आई है वो आई है पाकिस्तान, और इंडिया का पिछले साल तक इसमें रैंक चल रहा था सेकंड, तो इस साल इंडिया इसमें नीचे आ गया है एट्थ पर। तो दोनों ही जो हमारी रिपोर्ट्स हैं इंडिया के लिए एक पॉजिटिव आउटकम लेकर आई हैं। इंडिया का रैंक इसमें छः पॉइंट्स नीचे आ गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये रिपोर्ट दी किसने है। ये रिपोर्ट दी है यूएस थिंक टैंक जिसका नाम है अर्ली वार्निंग प्रोजेक्ट। तो इंडिया का रैंक जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, फर्स्ट नंबर पर हमारे पास है पाकिस्तान, सेकंड नंबर पर हमारे पास है यमन एंड थर्ड नंबर पर हमारे पास है म्यांमार। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जो बहुत सारी मास किलिंग के प्रोन हैं, हम उनके बारे में न्यूज़ में भी बहुत सुनते हैं। इंडिया अभी उनसे ऊपर है। तो हमारे यहाँ पर जो हर साल ऐसे इंसिडेंट्स होते हैं उनकी वजह से ही इंडिया जो है वो टॉप टेन कंट्रीज़ में अभी तक बना हुआ है in terms of mass killings. तो आगे दोस्तों हम बात करते हैं new year film critics award के बारे में 2022, जिसमें इंडिया में Best Director का अवार्ड लिया है आरआरआर के फिल्म डायरेक्टर ने। तो Best Director का तो अवार्ड इंडिया के पास आया है और वो दिया है SS Rajamouli को। तो आरआरआर आपने सुना होगा, इंडिया की ये जो मूवी है इसने हमें बहुत सारे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर रिकग्निशन दिवाई है। तो Best Director का तो इंडिया के पास आया है, बाकी जो इसके अंडर कैटेगरीज हैं उनमें किसको अवार्ड मिला है वो भी हमारे लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो हम उनके ऊपर भी नज़र डालेंगे। Best picture of the year का अवार्ड मिला है टॉड फील्ड स्टार को, एंड उसके बाद बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है केट ब्लैंशेट्स को। ये इसी मूवी में एज अ मेन लीड काम किया है, तो इसी मूवी को दो प्राइज जो हैं वो मिले हैं, बेस्ट एक्ट्रेस का भी and picture of the year का भी। उसके बाद हम बात करते हैं बेस्ट एक्टर के लिए, इन दोनों मूवीज़ के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है कॉलिन फेरेल को, तो इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है हमारे पास बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर जो मिला है के हु कॉन को, and last we have best supporting actress जो मिला है कीकी पाल्मर को। तो ये जो सारे अवार्ड्स हैं, ऐसे कोई भी अगर फिल्म अवार्ड्स आते हैं, film of the year, best actor, best actress, director, ये सभी आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो अभी दोस्तों रिसेंटली एक समिट हुई है, ग्लोबल बैंकिंग समिट, जो हुई है लंदन में, जहां पर सभी बैंक्स को अवार्ड दिए गए हैं। हर कंट्री में से एक बेस्ट बैंक चूज किया गया है। तो हमारे यहाँ पे bankers bank of the year award जो मिला है इंडिया में, वो मिला है कैनरा बैंक को। तो ये एक पब्लिक सेक्टर बैंक है जो 1906 में स्टेब्लिश हुआ था। तो इंडिया में total 11 public sector banks and also SBI, तो टोटल ऑलमोस्ट 12 हमारे यहाँ पर पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, जिनमें से कैनरा बैंक आजकल बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा है। थोड़ी देर पहले भी इसको एक और अवार्ड मिला था, तो अभी इसको bankers bank of the year award मिला है। तो ये जो लिस्ट है यहाँ पर, इसमें सारी एशिया पैसिफिक विनर्स हैं। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो इंडिया का नाम आता है कैनरा बैंक। तो बांग्लादेश में स्टैंडर्ड चार्टर्ड जो बैंक है उसको ये अवार्ड मिला है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि वो इंडिया में भी स्टैंडर्ड चार्टर्ड जो है वो काम करता है, लेकिन स्टैंडर्ड चार्टर्ड को इंडिया में अवार्ड नहीं मिला, उसको अवार्ड मिला है बांग्लादेश में। अब क्योंकि कैनरा बैंक का नाम आ गया है न्यूज़ में, तो उसके एमडी एंड सीईओ का नाम भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो उसके एमडी एंड सीईओ का नाम है एलवी प्रभाकर। तो एलवी प्रभाकर ही थे जो गए थे वहाँ पर अवार्ड रिसीव करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, क्योंकि वही उसको अभी हेड कर रहे हैं। तो ऐसे अगर कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट अगर न्यूज़ में आता है तो उसकी सारी डिटेल आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो यहाँ पर जैसे आप देखिए कि कौन सी ईयर में स्टेब्लिश हुआ था, किसने स्टेब्लिश किया था और इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर हैं, ये सारी की सारी न्यूज़ आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। In addition to the news की bankers bank of the year award मिला किसको है, वो तो आपको पता होना ही चाहिए। ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है एडिशनल उस बैंक के बारे में, वो भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। तो आगे हम एक अवार्ड के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है अर्थशॉट प्राइज। तो इस साल उसका ये सेकेंड एडिशन है 2022 में। इसको शुरू किया था Prince of Wales Prince William ने। तो इस साल ये जो अवार्ड है पांच ऑर्गेनाइजेशन या पांच लोगों को दिया गया है। इंडिया में ये जो अवार्ड है ये दिया गया है एक ऑर्गेनाइजेशन को जिसका नाम है Kheyti। तो ये शुरू किया था इन दो पर्सनालिटीज़ ने। तो ये बेसिकली जो क्लाइमेट हिट जो स्मॉल फार्मर्स हैं खेती से रिलेटेड जो फार्मिंग का काम करते हैं उनके लिए ऐसे सस्टेनेबल वेज को इनोवेट किया था इसने, जिससे उनकी जो प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ जाए और जो क्लाइमेट का उनके ऊपर बुरा असर हो रहा है वो कम हो जाए। तो पांच ऑर्गेनाइजेशन हैं जिनको ये अवार्ड मिला है। इंडिया में ये मिला है Kheyti को। तो एक तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये अवार्ड किसने शुरू किया है, तो ये शुरू किया है प्रिंस विलियम ने, who is Prince of Wales. और इसके अलावा कि इंडिया में किसको मिला है, तो बाकी भी जो पांच अवार्ड दिए गए हैं उनके ऊपर भी हम एक नज़र डाल लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास है मुकरू क्लीन स्टोव जो tackles green air in Kenya. तो कीनिया में ये एस्टेब्लिश्ड है जो क्लीन एयर के पर्सपेक्टिव से काम करता है। नेक्स्ट वी हैव Kheyti जिसके बारे में हम अभी बात कर चुके हैं। Next we have the Queensland Indigenous Women Rangers Network which is helping revive Australia's oceans. तो ऑस्ट्रेलिया के जो ओशन इफेक्ट हो रहे हैं क्लाइमेट चेंज से, उनको ये रिवाइव करने की कोशिश कर रहा है। Next we have Nopchala's circular solution to waste in the UK, United Kingdom है जो वेस्ट रिलेटेड उनके ऊपर काम कर रहा है। And last we have 44.1 project in Oman which is turning CO2 into rock. जो एक्सेसिव कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में एग्जिस्ट कर रही है उसको रॉक फॉर्म में चेंज करने का ये काम कर रहा है। तो ये सारी ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं ये क्लाइमेट रिलेटेड जो बुरे असर हम हमें देखने को मिलते हैं उनके रिलेटेड काम करती है और ऐसी ही हर साल ऐसे पांच ऑर्गेनाइजेशन को रिकग्नाइज किया जाता है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं IDFC के म्यूचुअल फंड के बारे में जिसका नाम चेंज कर दिया गया, उसका नाम रख दिया गया है बंधन म्यूचुअल फंड। तो क्यों रखा गया है, क्यों नाम चेंज हुआ है, हम उसके बारे में बात करेंगे। तो IDFC का एसेट मैनेजमेंट कंपनी जो है लिमिटेड, AMC जिसको हम बोलते हैं, उसका एक्विजिशन किया है एक कंसोर्टियम ने। Consortium is basically group of companies जो आपस में आती हैं किसी एक पर्टिकुलर टास्क के लिए। तो वो जो कंसोर्टियम है उस कंसोर्टियम में तीन कंपनीज काम कर रही हैं। फर्स्ट है Bandhan financial holdings limited, first company is this, second is GIC and last we have Charles Capital. तो इन तीनों कंपनीज ने मिलकर IDFC का AMC जो लिमिटेड उसके अंडर काम करता है उसको टेक ओवर कर लिया है और उसके बाद IDFC का जो म्यूचुअल फंड है उसका नाम चेंज करके बंधन म्यूचुअल फंड रख दिया गया है। आगे दोस्तों हम बात करते हैं national commission for backward classes के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं ये कमीशन बनी कब थी। तो ये जो कमीशन है ये बनी थी फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त 1993 में, हमारे इंडिपेंडेंस डे से एक दिन पहले ये कमीशन बनी है with a different year of course.
1993 में बनी है, लेकिन फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को बनी है और इसके हेडक्वार्टर्स हैं न्यू दिल्ली पे। तो यहाँ पर इनके चेयरपर्सन जो हैं वो चेंज हुए हैं। तो इनके चेयरपर्सन जो चेंज हुए हैं उनका नाम है हंसराज गंगाराम आहिर। तो ये जो हंसराज गंगाराम हैं ये वैसे एग्रीकल्चरिस्ट रहे हैं अपने बैकग्राउंड में, लेकिन इसके अलावा महाराष्ट्र से चार बार ये मेंबर पार्लियामेंट भी बन चुके हैं, तो पॉलिटिक्स में भी ये काफ़ी एक्टिव हैं और ये महाराष्ट्र के लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी मेंबर रह चुके हैं। तो अब इनको उसके बाद अब एनसीबीसी का चेयरपर्सन बना दिया गया है। तो ये कमीशन अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसीलिए मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दी है उसके रिगार्डिंग कि ये कब एस्टेब्लिश हुआ एंड ऑल्सो कि इसके प्रेजेंट में चेयरपर्सन कौन है, इसके हेडक्वार्टर कौन है और जो चेयरपर्सन बने हैं उनका क्या बैकग्राउंड रहा है। तो ऐसी जो भी कमीशन आपके लिए न्यूज़ में आती है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आगे हम बात करते हैं कृषि निवेश पोर्टल के बारे में, जिसको इंग्लिश में बोला गया है Agriculture Investment Portal. तो इसको लॉन्च करने की बात हुई है, अभी लॉन्च नहीं हुआ है लेकिन इसको लॉन्च करने का प्रोसेस शुरू हो गया है। तो यहाँ पर एक मीटिंग हुई थी, हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर जी की मीटिंग हुई है बिल गेट्स फाउंडेशन से, जो मेलिंडा बिल हैं वो इंडिया आई थी और उन्होंने यहाँ पे कोलैबोरेशन किया था। और इस मीटिंग में बात हुई है कि हम एग्रीकल्चर में लोन प्रोवाइड कराने का एक स्पेशल इंसेंटिव, एक स्पेशल पोर्टल बनाएंगे। तो उस पोर्टल के अंडर जो भी एग्रीकल्चर स्कीम्स के अंडर फाइनेंस दिया जाता है वो एक पर्टिकुलर पोर्टल के ऊपर रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा, वहीं से उसकी सारी फंक्शनिंग होगी। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इसमें एक तो मार्जिनल एंड स्मॉल फार्मर्स को फोकस किया जाएगा, क्योंकि इंडिया का 80% जो फार्मर्स हैं वो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, उनकी लैंड होल्डिंग्स काफ़ी छोटी हैं, तो उनको एक तो इसके इससे बेनिफिट देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो वमेन है वो भी हमारे इंडियन एग्रीकल्चर में बहुत बड़ा हिस्सा है, तो उनको भी इस स्कीम के अंडर ध्यान दिया जाएगा। स्पेशली मेलिंडा गेट्स की ये स्टेटमेंट थी कि इस स्कीम के अंडर हम इस पोर्टल से हम जो वमेन फार्मर्स हैं उनको बेनिफिट पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो आगे हम बात करते हैं सुमन चक्रवर्ती के बारे में, जो कि बिलोंग करते हैं आईआईटी खड़गपुर से और उनको थोड़ी देर पहले ही इन्फोसिस अवार्ड भी मिला है। तो उन्होंने यहाँ पर एक नई टेक्नोलॉजी लॉन्च की है इन्फेक्शियस डिसीजेस को डिटेक्ट करने में। ये जो टेक्नोलॉजी है इसके अंडर एक पेपर शीट के ऊपर ब्लड लिया जाएगा हमारी फिंगर टिप से और उससे ही वो सारी की सारी डिटेक्शन हो जाएगी। हमारी जो नॉर्मल चेकअप की चीज़ें होती हैं जैसे क्रिएटिनिन है, लिपिड प्रोफाइल है, कंप्लीट ब्लड काउंट है, तो ऐसी जो सारी चीज़ें हैं वो इससे इजीली डिटेक्ट हो जाएंगी। तो इससे जो एरियाज़ हैं जहाँ पर हम इजीली टेस्ट की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं करा सकते उन एरियाज़ को इससे बहुत बेनिफिट होगा। तो देख लेते हैं इस टेक्नोलॉजी का नाम क्या है और ये जो इन्होंने लॉन्च किया है उसका क्या नाम है।
तो ये nucleic acid based rapid diagnostic test होगा जो इन्फेक्शियस डिजीजेस को डिटेक्ट करेगा और इसमें ऑलमोस्ट सारी ही इन्फेक्शियस डिजीजेस कवर होने वाली हैं। तो इसका नाम है कोवी रैप। इसको कनेक्ट किया जाएगा एक मोबाइल एप्लीकेशन के साथ। तो मोबाइल एप्लीकेशन में आपको क-, एकदम से ही रिजल्ट मिल जाएंगे। अगर आपको जैसे फॉर एग्जांपल एक या दो टेस्ट करने हैं तो उसमें आप सिर्फ इंटरनल प्रोसेसिंग चेंज करेंगे, उसका पूरा का पूरा इनपुट चेंज होगा, लेकिन आपको बाहर से कोई हार्डवेयर चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक पूरा सिस्टम है जिस सिस्टम के बेसिस पे ये सारा काम करेगा। तो इससे बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। एक तो जो प्रोसेस है वो बहुत फास्ट हो जाएगा, जो पहले का प्रोसेस है उसमें फिर भी थोड़ा टाइम लगता है चीज़ों को प्रोसेस करने में। एंड ऑल्सो जो बैकवर्ड एरियाज़ हैं जहाँ पर इजीली हम अवेलेबल नहीं करा सकते सर्विसेज, उनके लिए इसमें बहुत बेनिफिट हो जाएगा। तो यही थे आपके आज के current affairs. बने रहिए हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर।
Panacea tutor लाया है एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म जहां पर अलग-अलग कोर्सेस जैसे कि IAS, PCS, UGC NET, SSC और BANKING Exams के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस की सुविधा उपलब्ध है। Comprehensive coverage of all the subjects through quality video lectures,
है एप्टीट्यूड का topic that is blood relation, uncle's only daughter.
He took the throne, तो जो थ्रोन पे एम्परर बैठते थे वो अपने साथ ले गए। Kohinoor diamond, the world famous Kohinoor diamond, वो भी मुगल ट्रेजरी से ले गए।
फिर आया इकोनॉमिक प्रैग्मेटिज्म, यानी कि चाहे हमारे आपसे झगड़ा भी है तो भी हम आपसे व्यापार कर रहे हैं। जैसे चाइना है, हमारा झगड़ा होते हुए भी हम उससे व्यापार कर रहे हैं।
PDF notes और उनसे जुड़े हुए रेलेवेंट एमसीक्यूज, साथ ही साथ comprehensive mock tests. So join Panacea Tutor for your successful and bright future.